हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। एक साथ छह स्कूलों से vacancy आ चुकी है, नया विज्ञापन जारी हुआ है आर्मी पब्लिक स्कूल शिक्षक भर्ती का। सैलरी 45,000 से लेकर वन लाख फाइव हंड्रेड तक आप लोगों को मिलने वाली है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या है कि APS में जाने के लिए आपके पास जो है एक सीएसबी स्कोर कार्ड जो है वो होना चाहिए। बट इन छह स्कूलों में जो है ये कहा गया है कि अगर आप लोगों के पास सीएसबी स्कोर कार्ड नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने सीटेट क्लियर किया है बट उनके पास अभी मार्कशीट नहीं आई है तो वो भी जो है यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को नोटिफिकेशन दिखा देती हूँ जिसमें ये दोनों चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। सबसे पहली बात जो है वैलिड सीएसबी स्कोर कार्ड जो कि 28 फरवरी 2022 को इशू हुआ है, तो यहाँ पर परसेंटेज वगैरह कुछ नहीं मांगा गया है, बस स्कोर कार्ड आपके पास होना चाहिए, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरा जो है जिनका 21 नवंबर 2022 को, तो यहाँ पर जो है परसेंटेज 70 परसेंटेज होनी चाहिए। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने हाल ही में जो एग्जाम हुआ है 25-26 नवंबर को, तो इसमें भी जो है मिनिमम परसेंटाइल जो है वो 70% मांगा गया है। तो बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं, चाहे PGT के लिए अप्लाई करना चाहें चाहे TGT के लिए अप्लाई करना चाहें, ठीक है। नेक्स्ट, जिनके पास ओएसटी, जिन्होंने ऑनलाइन स्क्रीनिंग test नहीं दिया था, जिनके पास सीएसबी स्कोर कार्ड नहीं है, तो उनके लिए भी जो है वो बिल्कुल कहा गया है कि अगर उनका रेगुलर टीचर की जो पोस्ट है उस पर सिलेक्शन हो जाता है तो दो सालों के अंदर जो है उनको ओएसटी एग्जाम देना होगा और पास भी होना होगा, ठीक है। नहीं तो आपका जो अपॉइंटमेंट है वो कैंसिल हो जाएगा अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है रेगुलर पोस्ट पर। तो नेक्स्ट, ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने हाल ही में सीटेट का एग्जाम दिया है बट अभी जो है वेट कर रहे हैं result का, और result जो है उनके पास मार्कशीट नहीं आई है, उनके हाथ में मार्कशीट नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में वो क्या करेंगे, तो जो एडमिट कार्ड है सीटेट का उसकी फोटोकॉपी जो है आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में लगा देंगे, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और जब आपका result आ जाएगा और आप पास हैं या फेल, तो ये चीज़ जो उसमें देखी जाएगी। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन से स्कूल से vacancy है। बिल्कुल रेगुलर बेस पर ये vacancy आई है, इसको हम बुला रहे हैं army public school of CSB cluster 21। सबसे पहले है APS नेहरू रोड लखनऊ से vacancy है, biology, Sanskrit, English, social science. APS SP Marg Lucknow से vacancy है, political science, physics, mathematics, science, ठीक है। नेक्स्ट APS एलबीएस मार्ग लखनऊ से vacancy है, English, physics, chemistry, economics, political science and science में फिजिक्स की। APS गोरखपुर कुंडरा कुंडरा घाट से vacancy है, physics, mathematics, political science, physical education teacher, English, science. APS Agra से vacancy केवल psychology की है। APS अयोध्या से vacancy है, English, physics, geography, social science, science जिसमें केमिस्ट्री, अयोध्या में जो vacancy है, काउंसलर और स्पेशल एजुकेटर की भी vacancy है, ठीक है। अब PGT और TGT में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं तो वो हम अभी देख लेंगे। और क्वालिफिकेशन जो है वो आप यहाँ देखें, पोस्ट ग्रेजुएट के टीचर के लिए आप लोगों के पास जो है पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, एमए या एमएससी 50% मार्क्स के साथ में। बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए जो आप देखें PGT में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन लेवल पर आपने botany, zoology, life science, bio science, genetic, microbiology, biotech पढ़ी हो, जिसमें से कंपलसरी है कि बॉटनी या जूलॉजी तो एक सब्जेक्ट हो रहा हो। PGT मैथमेटिक्स में vacancy है और साथ में जो है आपका बीएड बिल्कुल होना चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए 50% मार्क्स होने चाहिए। ऊपर शायद मैंने आप लोगों को 55% मार्क्स बता दिया है बीएड, तो बीएड में जो है वो 50% मार्क्स चाहिए। PGT फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो vacancy है तो बीपीएड आपका मांगा गया है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए ग्रेजुएशन होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए, सीटेट पास होने चाहिए। अब यहाँ जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो है वो संस्कृत, एसएसटी, मैथमेटिक्स, साइंस और इंग्लिश, इनकी vacancy है TGT में, जिसमें एसएसटी का आप देखें history, geography, economics, political science है। दो सब्जेक्ट हिस्ट्री या geography, इनमें से एक सब्जेक्ट आपका होना ही चाहिए। मैथमेटिक्स के लिए भी जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन इन्होंने कहा है कि बैचलर डिग्री में mathematics, physics, chemistry, economics, computer science या स्टैटिस्टिक्स, इनमें से दो सब्जेक्ट आपने पढ़े हों स्नातक में। साइंस के लिए इन्होंने कहा है कि दो सब्जेक्ट इसमें से बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स, इसमें से दो सब्जेक्ट होने चाहिए, ठीक है। TGT इंग्लिश के लिए तो इंग्लिश तीनों साल आपने पढ़ी हो। बीएड में 50% मार्क्स है, दोबारा आप लोगों को बता देती हूँ, चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के अप्लाई करें चाहे TGT के लिए करें, 50% मार्क्स चाहिए ही। ऐसा नहीं है कि 49.5% मार्क्स है आपके तो आप अप्लाई कर पाएंगे, यहाँ पर बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, 50% मार्क्स होने ही चाहिए। सीटेट paper 2 आपका क्वालिफाई होना चाहिए। TGT काउंसलर के लिए ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन psychology में आपकी और सर्टिफिकेट डिप्लोमा इन काउंसलिंग में, ठीक है। और यहाँ पर केवल TGT काउंसलर के लिए जो है 3 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। TGT स्पेशल एजुकेटर के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड स्पेशल एजुकेशन में या जनरल से बीएड अगर आपने किया है तो 1 साल का डिप्लोमा स्पेशल एजुकेशन में आपका मांगा जा रहा है। एज आप देखें 40 साल जो है वो बिल्कुल फ्रेश कैंडिडेट, कोई उनको अनुभव नहीं है टीचिंग का, तो बिल्कुल आवेदन करें। और जिनको 5 साल का है तो वो 45 ईयर तक, 7 साल वाले 50 साल तक, 9 साल वाले 57 ईयर तक, 57 ईयर तक के जो है कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर ये चीज़ हमने देख ली है। एप्लीकेशन फॉर्मेट नीचे आप लोगों को मिल जाएगा, army public school application for teaching staff, ठीक है। तो आप जिस भी स्कूल के लिए आवेदन करना चाहते हैं उसी स्कूल का एड्रेस आप लोगों को लिखना होगा, ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है। तो स्कूल का एड्रेस आप लोगों को कहाँ मिलेगा, जितने भी APS से भर्ती आ रही है सौ रुपये का जो है डिमांड ड्राफ्ट जो है वो आप लोगों को अपने जितने डॉक्यूमेंट हैं, एप्लीकेशन फॉर्मेट है, साथ में आपको लगाकर भेजना है दिए गए एड्रेस पर। एड्रेस मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्या एड्रेस जो है आप लोगों को अलग अलग स्कूल के लिए लिखना होगा। तो यहाँ पर जैसे ही स्कूल की मेन वेबसाइट पर आते हैं, army public school Nehru road Lucknow, तो यहाँ मैं यहाँ पर जो है सबसे ऊपर वाला एडवर्टीजमेंट मैंने आप लोगों को अभी पढ़कर सुनाया। उसके बाद जो दूसरा है 15 दिसंबर 2023 का, इसे जो है आप लोग ओपन करेंगे तो इस तरीके का जो है आप लोगों के सामने एडवर्टीजमेंट जो कि पुराना जारी हुआ था, जिसमें date मिलेगी आप लोगों को कि last date क्या है और एड्रेस जो है वो बिल्कुल साफ-साफ दिखाई देगा। तो ये देखिए, जिस भी स्कूल के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो स्कूल का एड्रेस ये रहेगा, APS Nehru road Lucknow Uttar Pradesh, APS SP Marg Lucknow Uttar Pradesh, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो जरूर लिखना है, जरूर लिखना है। उसके बाद जो है ईमेल आईडी भी जो है हर स्कूल के आगे लिखा हुआ है, ठीक है। अब last date क्या रहेगी एप्लीकेशन फॉर्म भेजने की, तो यहाँ last date जो है वो 4 जनवरी 2024 है, यानी अगर आप भेजना चाहते हैं तो आज ही जो है वो भेजें, तभी जो है वो समय पर पहुंच पाएगा। स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट या आपको करना होगा, ठीक है। यहाँ पर इंटरव्यू की date जो है वो 20 जनवरी से लेकर 31 जनवरी तक रहेगी, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। तो दोनों ही एडवर्टीजमेंट देखने के लिए स्कूल की जो है मेन वेबसाइट पर आना होगा। सबसे ऊपर आप लोगों को बिल्कुल नया एडवर्टीजमेंट देखने को मिलेगा, जो कि मैंने आप लोगों को अभी पढ़कर सुनाया था। उसके बाद 15 दिसंबर 2023 का जो एडवर्टीजमेंट है वो इस तरीके का दिखेगा, जिसमें आप लोगों को एड्रेस, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी स्कूल की मिल जाएगी। आप लोगों को जो एड्रेस है, कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल आईडी बिल्कुल आप लोगों को लिफाफे के ऊपर लिखना ही है, ठीक है। और एप्लीकेशन फॉर्म में अपना व्हाट्सअप नंबर और ईमेल आईडी जरूर लिखें, तभी आप लोगों को जो है सूचना मिल पाएगी। बाकी जिस भी स्कूल के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उस स्कूल का link मैं आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे आप लोगों को मिल जाएगा और उसे रेगुलर देखते रहिए, जिसके लिए आप लोग आवेदन करना चाह रहे हैं, ताकि आपको सारी सूचना मिलती रहे। रेगुलर जो है उसे वॉच करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.